आप चलिए फिर आज वाली वीडियो से स्टार्ट करते हैं जी मैं आज आपको पहले तीन वीडियो में जो है वह थेोरी पाट के सारे कुश्चन करवा चुका हूं तो आज हम करेंगे जी जो आपके चंडी डेट में में मों सस्पेक्टेड कोश्चन है जी स्टार्ट करते हैं तो चलिए फर्स्ट वाले कुश्चन से स्टार्ट करते हैं देखो क्या लिखा हूं देखा जी वाइल कम्प्यूटिंग दा मीन किसका ग्रूप डाटा का वी अजूम देड़ फ्रीक्वेंसीज आर इन में से कौनसा ऑप्शन होएगा एबी सीडी में से द आपके पास यहां भी फ्रीक्वेंसी दी हुई है जी आपके पास यह दिया हुए टू और यह दिया हुए थ्री बास तो अगर आप इसका मीन फाइंड करते हो तो उसका प्रोसेस ऐसे शुरू होता है कि आप क्लास इंटरवल से शुरू नहीं करते हो आप उसका फाइंड क का midpoint कितना हुआ 50 और यह जो 0 और 10 है इसमें 0 वाले को बोलते हैं lower limit और 10 वाले को बोलते है upper limit और जो इसके बीच का value होता है उसे बोलते है class mark यानि की x i तो sir उसके बाद फिर आफ f i और x i को multiply करते हूं या से 10 आ गया यह 45 आ आ गया फिर दोनों को add करोगे 55 आ जाएगा इसे बोलते हैं समेशन ओफ मैंसे यहां पर लिखता हूं समेशन ओफ f i x i और उसके बाद जो आपकी frequency आप उसको add कर लोगे से बोलोगे इस mission of f 55 आ गया फिर आप क्या करोगे 55 को 5 के साथ डिवाइड कर दोगे मतलगी आपका अंसर आएगा 11 तो जी आपकी जो frequency वह centered है किसके उपर क्लास मार्क के उपर है और option कौन सा है centered at the class mark of the classes यह राजी option इसका कहने का मतलब यह है कि जब आपको mean find करना होता है तो जो frequency है उसके साथ corresponding कौन सी टम जो है जिसके पर हम focus करते center करते हैं वह है जी आपका class mark तो फिर्स्ट वाले का इसका answer है बहुत important question है नेक्स वाला देखो क्या लिखवा है लिखवाजी ता mean mean of the hundred terms is 49 अब खुद बताओ कि अगर total terms 100 है और उनका average 49 है तो क्या total जो है वह आपका 4900 होएगा यह लिख लिए 4900 और उसमें बोला जी item जो था उनको लिखना क्या था 60 70 और 80 मतलब कि उनका total आना चाहिए था 60 70 और 80 का 210 यह आना चाहिए था total बट गलती हुई क्या इन numbers को गलती से read कर लिया 40 20 और 50 मतलब कि उसने total जो है वो लिख लिया इनका 110 जो की गलत है राइट था कितना 210 इसका मतलब यह हुआ कि total दोनों में डिफरेंस जो है वो 100 का है इट मीन जो आपका टोटल 4900 आया है वह नहीं गलत है आपका यह कितना गलत है यह 100 गलत है दो जीरो कैंसल तो आप बोलोगे जी राइट एबरेज वह पचास आएगा कौन सा ओप्षिन है यह ओप्षिन आगे से नेक्स वाला देखो question number 3 वाला यह marks दिए हुआ और class interval दिए हुआ है यह continuous दिया हुए और यह number of student दिए हुए लिखा जी number of the student who get the marks less than 30 बिल्कु सिंपल है less than 30 मैं आपको बोला था जी अगर 0 से लेके 10 लिखा हुआ है और 10 से लेके 20 लिखा हुआ है जिसे हम class interval बोलते हैं continuous तो यह 0 से लेके 10 का मतलब यह नहीं होता कि जिनके marks 0 के 10 देकर नहीं सिर्व लिखने को होता है 0 to 10 बट इसमें उन student के marks आएंगे जिनके marks होएंगे 0 से लेके 9 तक जो 10 वाला marks वाला student होएगा वो जी इसमें नहीं आएगा वो आपका next वाले interval में count होएगा और यह 10 to 20 तक नहीं होएंगे सिर्व लिखने में 10 to 20 आते हैं बट यह count होते हैं 10 से लेके 19 तक कहने का मतलब यह है कि जो आपकी upper limit होती है जी वो आपकी continuous class interval में count नहीं होती है तो जी इसमें पूछा हुए कितने असे स्टूर्ण है जिनके मां 30 से कम है यह राजी 20 से लेके 30 तक यह सारे ही आएगे सारे का मतलब यह number of students तो कितने बने थ्री प्लस नाइन 12 12 प्लस 13 टोटल बने 25 कौनसा option है जी option आ गया भी अगर पूस्ता 40 से वाले कितने कम है तो यह स सब्सक्राइब है नेक्स वड़ा देखो जी क्वेश्चन नंबर फॉर यह दिया हो जी क्लास इंटरवल्स और यह दिया है स्टूडेंट के नीच में फ्रिक्वेंसी कितनी आई हुई है अब देखो इसमें फ्रिक्वेंड करना है what is the difference इसमें अपर लिमेंट में किसका का मतलव होता मैं मीडम नहीं हो चैंद करेंगे आपका कerson का और देखो करना है ौवरों करना पडियंग करना होता है इसे महां मतलव होता हैकि को प्रेक्वों सितौड कुछ नहीं होता है क्यों जो फ्रिक्वेंसी ना उनको आपसमें एडरहनों होता है जैसे पहले वाली कि कितनी है 10 next वाले की कितनी है 15 तो जी आप इन दोनों को एड़ कर देते हो मतलब कि पहले वली फ्रीकुंसी को next वाली फ्रीकुंसी में एड़ करते जाते हैं इसी को बोलते हैं community frequency तो 10 10 प्लस 15 आप गया 25 25 प्लस यह वहला 12 तो आप बोलोगी जी आगया 37 37 37 प्लस 20 तो आप बोलोगी यह आगया 47 यह बस आगे से आगे आड़ करते जाना है 47 प्लस 9 तो जी आप बोलोगी तो आप बोलोगी जी आगया 56 इसका मतलब अगर मैं इस पूरी frequency को एड़ भी कर लो तब भी मेरा टोटल जो है वह 56 आएगा इसी को बोलते हैं जी हम एन अब हमें क्या करना होता है इस 56 को डिवाइड करना होता है तो से हाफ कर देते तो बोलोगी क्या यह आपके पास यहां पर आएगा 28 यह देखो 28 पहले चेक कर लेते एक और हमने ठीक अब किया कि नहीं 10 10 59 किया यह आगा 25 25 वो ट्वेल 37 यह हमने थोड़ा गलत कर दिया मुझे लगता है 27 में जब मैंने 28 गिया तो यह आएगा 57 57 में 9 एड करेंगे तो यह आएगा 66 और जी अगर मैं यहां पर 66 का करूंगा हाफ तो जी यह आएगा नंबर आपका 33 अब आपक यहां पर कम्यूटिव फ्रीकुंसी में बताओ जी क्या यह इसके बीच में आएगा नहीं आएगा क्या यह 25 37 के बीच में आएगा बिल्कुल जी 33 दोनों के बीच में आएगा तो आपको फ्रीकुंसी लेनी है कम्यूटिव फ्रीकुंसी कौनसी जाधा वाली जाधा वाली क कौन सी है 37 बस जिसको सब्सको सरकल लगा कि उसके सामने वाला इंट्रवला 10-15 और इसी को बोलते हैं जी हम मेडियन क्लास यह यह मीडिन क्लास भाइड है मोडल क्लास कि होता है मोडल क्लास मोड का मतलत होता है हमोस्ट फ्रिक्वेंट वैल्यू सबसे ज़्यादा करती है कि इसके लिए हमें सी एफ की जरुद नहीं है आप निसे फ्रीक्वेंसी चाहिए फ्रीक्वेंसी का मतलब आप मुझे बताऊ कि जूफी कौन्सी मैं ने लिखी हुए मैं यहां पर हिद रभ मew的 ही हम मोडल क्लास आख दे कौन से वाला 502 दो तू द्वन जि आप अब देखसे नहीं पूचा किया था उसे नहीं पूचा था अपर लिमिट किसकी मीडियन क्लास की अब बताओ भी मेडियन है को कितने है तो आप भोलोंकि 15 पंदर हैं धु lifes लिमिट लोर लिमिट किसका मोडल क्लास का मोडल क्लास है 15 से लेके 20 तक तो बताओ इसकी लोर लिमिट कितनी है इसकी पंदरा है तो 15-15 अंसर कितना 0 कौनसा option है और जी option आगया है बास इतना simple सा काम है next विला देखो question no.5 same question what is the difference between the upper limit of the median class चलो पहले मिटिन क्लास फाइंड करते है कैसे फाइंड होगा मैंने क्या वोला क्या फाइंड करना है cf cf का मतलद community frequency बस एड करना है पहले वाला 4 4 plus 5 9 9 plus 13 यह आगया 22 22 plus 20 यह आगया 42 42 plus 14 यह आगया जी आपका 56 56 और 7 यह आगया आगया 63 और 63 plus 4 यह आगया जी आपका 67 और जी अगर आप इस frequency को एड भी करोगे तब भी इसका total आएगा 67 और मैंने बोला इसे बोलते एंड बस जी आपको इस एंड को कर देना है दूसे तो आप भोलोगे जी यह आगया 33.5 अब बताओ मुझे 33.5 कहां लाई करेगा सीएफ में community frequency में तो आप बोलोगे सर यह लाई करेगा इधर इन दोनों के बीश में तो मैंना बोला जी उठाते हैं हाइस्ट वाला हाइस्ट वाला कौन सा है 42 बस इस 42 के सामने आजोगे तो इसके सामने इंटरवल है जी आपका मीडियन वाला और यह मीडियन वाला आपको पहले बताए कमलेटी फ्रीक्वंसी नी चाहिए मोड का मतलब होता है मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू यह मोस्ट अकरिंग वैल्यू अब बताओ जी फ्रीक्वंसी में सबसे हाइस्ट फ्रीक्वंसी कौन सी तो आप वोलोगे 20 और इसके सामने वाला क्लास इंटरव न्सकाइब तक अब जेखो मैं find के करना थाए अपर लिमिट किस मीडियन की मेडियन इंटक जाहेぜ ऊपर लिमिट 145 यह लिक्लिया 145 और जीलोब लिमिटकिस्की मॉडरक्लास की मॉडरक्लास की जीलीमिट है लिखा जी which of the following distribution model class find करना है पहली बाद जी model class के लिए इसको हमें convert करना पड़ेगा class interval में देखो class interval में इसलिए क्योंकि यह लेस दें 20 लेस दें 40 लेस दें 60 लेस दें 80 अच्छा अगर आपसे पूछो ना कि less than 40 कितने तो आप बोलोगे जी less than 40 टोटा मिलाके 12 अगर मैं का class interval बना दो देखो बीच में कितने कितने का गया बीच में बीस बीस का तो पहला इंटर्वल बनाता हूं 0 से लेके 20 मैं आपसे पुछों कि 0 से लेके 20 तक कितने student के marks आएंगे तो कितने student ऐसे हैं जिनके बीच से लेके 20 तक आप बोलोगे 4 हो गए अच्छा पहला पइंट धियान से देखना फिर आके बला शॉटकट से करें अब पुछों कि 20 से लेके 40 तक कितने student है यह पुछों कि ऐसे कितने student है जिनके मांग 20 से लेके 40 तक आथे तो आप बोलोगे जी 40 से कम वाले तो 12 थे ब तो कहने का मतलब यह है कि मैं लेस देन टाइप में इस वैली वैल्यू में से उपर वाली वैल्यू माइनस करो बस यही काम आपको आगे करने तो देखो अभी क्या करें नेक्स वाले में क्लास इंटरवल आ गया 42 60 25 में से 12 कर दिया माइनस तो आप बोलोगे 13 नेक्स वाला जी 62 80 तो जी यहां तक थे 80 तक 56 56 में से 25 कर दिया मैंने माइनस तो जी 56 में से अगर मैं 25 माइनस कर दूं तो यह आ जाएगा 31 अब 74 में से जी मैंने कर दिया कितना माइनस करना है 56 तो आप बोलोगे जी यह आएंगे 18 यह आगे सरे 18 कहां से लेके कहां तक 80 से लेके 100 तक और आप बचा जी 100 से लेके जिनके मार्स 120 के बीच में तो क्या करना था 80 में से 74 माइनस तो वह आगया जी आपके पास 6 आगे हमारे पास यह आगे simple frequency आगे अब देखो क्या बुच्छा हो था मोडल क्लास अब अप यह बताओ कि सबसे ज्यादा frequency कहां प्यकर कर रही हो ता बोलोगे 31 और 31 के सामने वाला class interval कौन सा 60 to 80 यह है जी हमारे पास model class 60 to 80 वाली option कौन सा option सी समझाए की नहीं next problem question no.7 लिखाओ जी class interval दिया हुए और पूच्छा है sum of the lower limit of the model class चलिए पहले model class find model class simple है सबसे highest value 40 इसके सामने वाला model class आगे जी model class यह आगया 30 to 40 आगया model class है आप find करना है median class but median class के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा जी पहले find करना पड़ेगा cf cf का मतलब cumulative frequency देखो जी cf कैसे find करते हैं cf का मतलब कुछ नहीं है जी frequency को next वाली frequency में एड़ कर देना है पहले वाली 20 पताओ 20 प्लस 30 तो आप बोलोगे 50 अच्छा 50 प्लस 24 तो आप बोलोगे जी 74 74 प्लस 40 तो आप बोलोगे जी यह आगया और जी अगर आप इस पूरी frequency को एड़ भी कर लोगे इन सारी frequencies को तब भी आपका टोटल आएगा 132 जैसे हम बोलते हैं अब आपको क्या करना होता है इस n का करना होता है हाफ और वो आ गया जी आपके पास 66 अब आप इस 66 को देखोगे community frequency में कहां पर लाई कर रहा है इसके बीच में बिल्कुल सही 50 और 74 के बीच में मैंना बोला जी कौन सा वैल्यू लेते हैं बड़े वाला बड़े वाला कौन से 74 और 74 के सामने वाला class interval है 2230 तो यह आ गया जी आपका median class 2230 अब देखो पूछा क्या है सम पूछा हुए सम किसका lower limit किसका model class model class का जी lower limit 30 लिख लिया जी सम के लिए plus डाल लिया and the model and the median class और जो median class है उसका भी lower limit उसका कितना है 20 तो आप बोता हो 30 plus 20 क्या 50 हो जाएगा यह राजिया बारां से 50 कि आए समझ में आप देखो next question गौन से लिखा जी आप सैसा of the point of the intersection of the less than type and the more than type of the community frequency curves of a group data देखो जी आगर आपको पता हो तो यह होता एकसे और यह होता वाइक्से जब हम less than type डाटा बनाते वह आता है चिलेसं डाइप डाटा आपका नीचे से लेके ऊपर तरक यह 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 रखना less than type नीचे से ऊपर और जो more than type का डाटा होता जो आता उपर से नीचे तक इसे बोलता है more than type ना तो आपसे पूछ रहा है अब सैसा अब सैसा का मतलब होता है जो पॉइंट X-axis के उपर होता है चलो यह तो बात समझ आगी कि X-axis के उपर पॉइंट होना चाहिए इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन मतलब कि जहां पर दो लिने कट करती कौन सी दो लाइने लेस जन टाइब वली और मौर दें टाइब वली इसका मतलब वो लाइने यहां पर कट गी और कहरा जी अगर इस पॉइंट को नीचे मिला दिया जाए तो यह जो X-axis के उपर पॉइंट आता है वो उसमें क्या find करता है तो सर यह सबसे important question है यहां पर find करता है जी मीडियन तो जी आप यह ध्यान रखना कि जो मीडियन है इसे हम किसी graph से भी find कर सकते हैं तो graph से find करने का जो method हो होता है less than type और more than type लगा के बीच में जी हम यह जो लाइन X-axis के उपर आएगी अच् इस intersection point को जब हम X-axis की साथ मनाएंगे तो स्पोस कहलो यहां value 0 यहां पर 10 यहां पर 20 यहां पर 30.5 तो यह बीच यह वाला value यह वाला value चाहे 30 आज चाहे 40 आज जो भी आए यह value आपका क्या find करेगा value find करेगा अपका medium कौन सा option था option था बी नेक्स वेला देखो डिखा जी construction of the community frequency table useful अभी मैंने बताया क्या find करता है medium find करता है दिखा which of the following can not be determined graphically इन में से कौन सा इसा है जिसको graphically find नहीं कर सकते हैं हम सर मीन भी find हो जाता है medium ही find हो जाता है मोड भी find हो सकते हैं नन अव दीज के इसमें लिखा हुआ है cannot be determined graphically तो जी तीनों जीजे हम graphically find कर सकते हैं चलो next वाला देखो के लिखा जी इसको मैं एक्जेंबल से बताता हूं देखो 246 मैं आप से पूछओ इनका मीन क्या है तो आप बोलोगी मीन से बोलते हैं एक्स बार अब देखो यह इलजेबरिक sum of deviation का मतलब होता है जी जो आपके बस terms है ना उनका मीन के बीच में से कितने का difference है उसे बोलते है deviation तो अगर मैं आपसे पूछओ कि मीन तो आपका 4 आ गया तो बताओ 2 और 4 का difference कितने का तो आप बोलोगे माइनस का 2 आप मैं आपसे पूछू कि 4 or 4 का difference कितने का तो आप भोलोगे 0 आप से पूछू कि 4 और 6 का difference कितने का है यह 6 और 4 का difference कितने का तो आप बोलोगे प्लस का 2 तो यह तो एल्जेबरिक sum का मतलब यह है यहे जो deviation है ना in total independent total तो आप बताहो जी क्या गिस इसका 2-2 से cancel हो गया आंसर कितना आ गया 0 इसका मतलब algebraic sum of the deviation of a frequency about its mean is always 0 आया समझ की नहीं लिखा जी वाइल computing the mean of the group data we assume that the frequencies are यह मैंने पहले question में बताया था centered are the class mark of the class यह देखो question दोबारा repeat हो गया का बहुत important question है दिखा जी one of the method to determine the mode mode का फामुला देखो क्या होता है देखो जी mode होता है जी 3 median minus 2 mean यह याद रखना mode का value कितना 3 times of median minus 2 times of mean अब देखो mode होता है कि mode is the most frequent value तो जी most middle most value नहीं जी least frequent value नहीं जी maximum frequent value बिलकुल सेर option कौन सा सी यह आगे जीसका नेक्स फ़ला देखो सेर क्वेस्चन नमर्ट 18 एक आजी 5 द्रॉइंग इडिस्ट फ्रीक्वेंसी पोलेगन अभी हमने मताया था less than type का और फेक continuous frequency distribution भी प्लोड दा पॉइंट्स देखो जी जब भी हमें को frequency distribution टेबल बनाना हो तो हम जो प्लोड करते पॉइंट वूज ओडिनेट पता क्या होते हैं अगा और ऑडिनेट पॉइंट होते हैं जो वाई एकशिस वाले होते हैं राइट है और अपसे ऐसा वाले पॉइंट फैसे उते हैं आ हुए नित् voud करते मुंद को टी लेते हैं तो उधिनेटarner पॉइंट स करे वह तो एक लितिक तो है आम को पता हो ना चीऊ मैं पहले आपको बता चुका हूं तो जी क्लास मार्ग ऑफ दा क्लास इस कौन सा ऑप्शन है ऑप्शन है हमारे पास सी नेक्स वाला क्वेश्चन नमबर 14 देखो क्या लिखा क्लास मार्ग कुछ निया जी इनका मीड वैल्यू क्या होना चाहिए तो 150 160 के मेंड वैल्यू 155 अब देखो क्या बुच्छा एवरेज एवरेज क्या होता है सब नमबर का टोटल 10 प्लस 8 प्लस 9 प्लस 7 प्लस 8 और डिवाइड बाए कितने नमबर है एक दो तीन चार पांच पांच तेम एडिवाइड बाइड वाइव देखो कैसे काई हो नाइन और नाइन एट कितना होगे 17 17 प्लस 10 27 27 & 7 बैट इस इकल तो 34 34 & 8 बैट इस इकल टो 30 कितना मताया जी 34 प्लस 8 बैट इस एकल तो 42 डिवाइड बाए कितना फाइव सब्सक्राइब करना पड़ेगा नहीं इसा नहीं होता देखो जिन नंबर में आपका गैप से हो ना एक दो तीन चार पांच उनका मीन निकालना बिलकुत सिंपल कहां में कैसे फर्स नंबर यहां सोनना बाद फर्स नंबर और लास नंबर इन दोनों को कर दो एड और डिवाइड बाइड वाइड वाइट तू इलेवण अपॉन टू अंसर आ गया फाइप पॉइंट फॉर उसके बाद फिर आप ओलोगे जी शिक्स आ गया फिर आप कितना लिखोगे ए भी लिखोगे फिर लिखोगे जी टेन फिर इसे चलता जाएगा तो अब बता हो जी पांच तो दस तक आगे कितने टेन मल्टीपल निकाल ले तो यह पांच हो गए तो टेन मल्टीपल जो है वह आपके 20 तक हो जाएंगे तो मैं लास्वाला बीस लिज़िए ऐसे वी लिख और लास्ट वाल नंबर दोनों को कर लेना है एड और डिवाइड बाइड बाइट तो आप बोलता हो जी 22 का जो हाफ है क्या वह 11 हो गया कौन सा ओप्षिन आगया अब देखो यह क्या फाइंड करना है मीडियन कैसे आएगा टेन मल्टीपल्स ओफ थ्री बताओ जी थ्री का पहले वला थ्रीफिर शिक्स तो लास्ट वला कितना होएगा 30 होएगा अच्छा अगर आपको लिखना होएगा इन टेन मल्टीपल्स को तो लिखो कि कैसे क्योंकि अगर हमें मीडियन फाइंड करना थोढता है तो एक शक्तिरी तक। माया में दीम होगे स्ट्वेल्स को इसके वारे में में अश्त जेका व्लीक। तो आप ऐसा करो आप तर्म चोड़ो चार राइट पे और चार ही छोड़ो आप लेफ्ट पे यह दी चार लेफ्ट पे आपकी बास में पर तर्म बचेंगी दो आपको क्या करना जी इन दोनों टर्म को करना है एड और सकर देना है हाफ यानि कि 15 प्लस 18 डिवाइड बाइड वाइट तो जी आपका अंसर आगे 16.5 इसी को बोलते हैं जी हम मीडियन प्राइम नंबर लिखने पड़ेंगे और इमसली लिखने पड़ेंगे कि आप इनके भीच का गैप सेम नहीं होता पहला जी मीडियन नंबर आता है 2 फिर 3 फिर 5 फिर 7 फिर 11 फिर उसके बाद 13 फिर उसके बाद 17 फिर 19 फिर 23 देखे कितने होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और 23 के बाद आता है जी आपके बाद 29 ही होगी 10 अगर जी मुझे इनका मीडियन फाइंड करना है तो क्या मैंना बोला जी चाह टम छोड़ दो राइट पर और चाह टम छोड़ दो लेफ्ट पर आपको क्या करना है दोनों को एड और डिवाइड बाइट यह आगे 24 डिवाइड बाइटू अंसर कितना 12 कौन सो ऑप्शन है जी ऑप्शन भी अब दे सब्सक्राइब तो मैंने बोला फिर्स्टम और लास्टम दोनों को एड कर दिया डिवाइड बाइट यह आगया जी टू यह आगया 27.5 कौन सो ऑप्शन है जी दा मीन आफ दा फिर्स्ट एन मुल्टिपल्स और फाइव त्वन्टीस फाइव देखते फिर देखते कुछ मि सब्सक्राइब कर दोनों को कर दिया 55 डिवाइड बाइट बाइट वीन आथा जी हमारे पास 27.5 बिल्कुल सही है जी ऑप्शन में नहीं है नन अफ दीस हमारा आंसर है चलो जी नेक्स विला करते हैं क्वेस्टन नमर कौन सा इन एक्स विला क्वेशन देखो क्या है लिखा लिए क्लास मार्क अपू पता हो न lot अच्छा स्मेड अच्छेस यह लॉवर लिमेट प्लस अपर लिमेट डिवाइड बैड वाए-2 उनका पांच क्लास इंटरवल और उनके बीच का जो क्लास साइज है वो है टेन लास क्लास इंटरवल कितना हो यह बिल्कु सिंपल है देखो जी पहले वाला जीरो से लेके 10 तो गोएगा उसके बीच वाला वैल्यू पांच आएगा क्योंकि दस जीरो दस के बीच में क्या दस का है और भीच वाला वैली पांच है फिर आएगा दस से लेके 20 तक फिर आएगा 20 से लेके 30 तक फिर आएगा 3240 फिर आएगा 4250 तो पूछ क्या रहा है बुछ रहे दर लास क्लास इंटरवल कितना होना जी तो तो टोटल बिलागे कितने बता रहे था व पांच एक दो तीन चार पांच तो लास वला होएगा 42 50 कौन सा option है option आगया सी चलिए लास वला कुछन देखते हैं कहले लिखा जी class mark and the class size of a class interval 25 देखो जी 25 का मतलब यह lower limit का और upper limit का midpoint और बोला हुआ है जो class size है वो 10 का class size का मतलब lower limit और upper limit इनके बीच का जो gap है वो 10 है तो पूछ रहा है class interval क्या होना चाहिए आप खुद बताओ जी अगर यह 20 हो और यह 30 हो तो क्या एंगा वीडियों में सेम यही वाले mc की question लेकर आऊंगा और साथ के साथ में जो theory पार्ट बताने माला होएगा मैं साथ के साथ आपको solve करता जाओंगा और अब जी लास्ट पार्ट यह मेरी बुक आती है round up वाली यह nearest कोई भी बुक स्टोर है आप वहां से इसको परचेज कर सकते हो और जी अगर आप बैंकिंग का एससी का यह सीटेट का पीटेट का कोई भी एक्जाम दे रहे हो तो जितने भी शॉटकोट होएगे वह आपक बिले बोर दी थे तेंकिव